2024 लोकसभा चुनाव, काफ़ी इसकी चर्चाएँ हो रही है। मोदी जी आने वाले हैं बिहार, चंपारण वाले एरिया में, और कह सकते हैं कि इससे पहले भी अमित शाह और ऐसी तमाम लोग जो आने का सिलसिला जारी था और आ रहे थे। उन तमाम बातों को लेकर बात करेंगे। पूर्व विधायक राजन तिवारी हैं और साथ ही भाजपा नेता भी हैं, और लोकसभा चुनाव लड़ने की बात कही थी पिछले बार, तीन महीने पहले आपसे मुलाकात बातें हुई थी, तो क्या लग रहा है इस बार आपकी, क्या लड़िएगा या
नहीं, हर नेता यह सोचता है, उसके मन में एक ललक रहती है कि पार्टी उसको टिकट दे और वो चुनाव लड़े। तो चुनाव लड़ने की इच्छा है और जहाँ तक पूरे चंपारण में मैंने पोस्टर बैनर लगा दिया है कि भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व को भी बता दिया है, अपने प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी जी को भी बोल दिया है कि चुनाव मैं लड़ना चाहता हूँ और चुनाव लड़ूंगा। क्योंकि जनता का सेवा करने का जो मन में, मेरे अंदर जो मन में है, उस विश्वास को जनता को बताने के लिए, जनता का सेवा करने के लिए किसी पद पे रहना आवश्यक है।
पर चम, चंपारण से तो वर्तमान में वहाँ से भाजपा के हैं।
देखिए, चंपारण में मोतिहारी से राधा मोहन जी हैं, पूर्वी चंपारण से, पश्चिमी चंपारण संजय जायसवाल जी हैं और वाल्मीकि वाल्मीकि नगर में जेडीयू का है। तो मैं वाल्मीकि नगर से ही शीर्ष नेतृत्व को टिकट के लिए कहा हूँ, वाल्मीकि नगर से ही चुनाव लड़ना चाहता हूँ और वाल्मीकि नगर से ही लड़ूंगा चुनाव।
वाल्मीकि नगर आपका फेवरेट सीट भाजपा के टॉप नेताओं से बात हुई है या प्रदेश के नेता?
निश्चित भाजपा नहीं नहीं, भाजपा के नेताओं से बात हुई है, मैं नाम तो नहीं बताऊंगा, लेकिन सबको मैं यह कह चुका हूं कि मैं चुनाव लड़ने का इच्छुक हूं, चुनाव लड़ूंगा और जनता की चाहत है कि मैं चुनाव लड़ूं और जनता के चाहत और जनता के विश्वास को मैं पूरा खरा उतरूंगा। अब तो पार्टी का, पार्टी को निर्णय करना है कि मुझे टिकट देती है नहीं।
पर अभी कुछ ऐसा यहाँ पर बिहार में घटक दल बने हैं, लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार, वाम दल, कांग्रेस एक साथ है, तो कहा जा रहा है भाजपा थोड़ा बैकफुट पे है, थोड़ा पीछे है वोट प्रतिशत में, और ऐसी तमाम एनालिसिस जो चलते रहती है।
नहीं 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 नहीं, भाजपा इस बार चालीस में चालीसों सीट जीतेगी। नीतीश कुमार के पास कोई वोट बैंक नहीं है और नीतीश कुमार ख़त्म हो चुके हैं वोट बैंक में।
लालू जी की बातें सुने,
लालू जी का देखिए, लालू जी का वोट जो है ना, जो पढ़े लिखे यादव समाज के लोग हैं वो भाजपा के साथ हैं, जो पढ़े लिखे नहीं हैं वो लालू जी के साथ हैं, लठाइत।
लालू जी कह रहे थे एक सीट भाजपा यहाँ जीतेगी पटना का, और ओकर बाद उनचालीस एकदम।
अच्छा, ये ये बताओ ये ये बताओ मेरी बात, दो हज़ार चौदह में लालू जी क्या कहते थे, कितनी सीट आई? जीरो बटा सन्नाटा। <laughs> तो ये और नीतीश कुमार भी अलग लड़के देखे हैं, दो सीट जीते थे। तो इसलिए गठबंधन हमारे एनडीए गठबंधन को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। हाँ, नीतीश कुमार ने अपनी विश्वसनीयता खो दी है। मैं अपने भाजपा के नेतृत्व से भी यह मांग करूंगा कि नीतीश कुमार को अब गठबंधन में आना चाहें भी तो आप नहीं लें।
बात तो चल रही है ना आप लोगों की,
नहीं नहीं नहीं, ये बात हमारी हम नहीं जानते हैं कहाँ चल रही है, तो हो सकता है कि ऊपर, लेकिन भाज अब वो विश्वसनीयता ही खो दिए हैं ना।
मतलब नुकसान है आने से भाजपा।
अब जनता फिर हम लोगों से भी दस तरह की सवाल पूछेगी कि भाई एक बार इधर एक बार उधर जो कुदुक रहा है मेंढक की तरह, कभी इस तालाब में कभी उस तालाब में, तो आप उसको क्यों लिए जब जनता आपके साथ है। जनता को अनाज आप देते हो, किसान को पैसा आप देते हो, सब चीज़ में दवा दारू के लिए आपने पाँच पाँच लाख रुपया दिया। हर चीज़ जब भारतीय जनता पार्टी कर रही है और जनता इस पर विश्वास जता रही है, तो नीतीश कुमार हमारे साथ क्यों आएंगे और क्यों उनको हम लेंगे? जब वो अपनी विश्वसनीयता खो दिए, हमारे साथ चुनाव लड़े, उनको सबसे कम विधानसभा में सीट जीते, तैंतालीस सीट, फोर्टी थ्री सीट जीतने के बाद उनको हम लोगों ने मुख्यमंत्री बनाया, इतना सम्मान दिया, फिर वो छोड़कर चले गए, जंगल राज के गोद में बैठ गए, तो फिर उनके ऊपर क्या विश्वसनीयता किया जाए?
फिर तो सुन रहे हैं कि एक बार आओ आप लोग शपथ दिलवाइएगा।
नहीं नहीं, ऐसा ऐसा नहीं शपथ उपत दिलवाना है। अगर क्या बात हो रही है हमको नहीं पता, कोई बात हो रही होगी, अगर आएंगे तो BJP को घाटा होगा। ये हमारा अपना मतलब सोच है, विचार है, जो हम जनता के बीच में सुनते हैं।
नुकसान
हम भी दिन भर जनता के बीच में ही घूमते हैं। तो नीतीश कुमार अगर भारतीय जनता पार्टी गठबंधन में एन के प्रकार किस तरह आ जाते हैं तो घाटा होगा।
घाटा होगा नीतीश कुमार अगर भाजपा में आते हैं तो ये कहना है। अभी चल रहा है जैसे लोकसभा, तो देखे होंगे आईएनडीआईए का अलायंस और राहुल गांधी की यात्रा, उससे वो लोग थोड़ा जोश में थे, मगर तीन विधानसभा हारे तो फिर थोड़ा निराश हो गए।
तीन राज्य हारे।
तीन तीन राज्य विधानसभा, हाँ विधानसभा वाला में तीनों हार गए। तो फिर से कहा जा रहा है कि राहुल गांधी फिर और भी यात्राएं और ये तमाम चीज़ें करते रहते हैं, तो उन लोगों का कहना है कि यह विधानसभा था मगर लोकसभा में हम भाजपा को रोक देंगे। अब
नहीं नहीं, ये सब गलतफहमी है। विपक्ष बाज मैंने अब हमने ही नारा दिया था साल भर पहले आपसे कि अब की बार तीसरी बार मोदी सरकार, अब की बार 400 पार, और यही नारा यही नारा स्लोगन बन गया।
हम्म, हम्म। अब भाजपा भी कह रही है चार सौ पर,
मैंने ना, और 400 पार आएगी आएगी आएगी। जिस तरह Ram mandir का 22 तारीख को ओपनिंग हो रहा है, प्राण प्रतिष्ठा हो रहा है, उसी तरह गारंटी के साथ जिस तरह राम आए अपने टेंट से हट करके बड़े भवन में, बड़े मंदिर में, उसी तरह गारंटी के साथ मैं आज के दिन नोट कर लीजिएगा, मैं कह रहा हूं कि 400 पार मोदी जी अपने नेतृत्व में फिर लाएंगे, तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे। तीसरी बार नहीं, फिर 29 में भी चौथी बार बनेंगे, ये भी लिख लीजिएगा कागज पे आप।
बड़ा भविष्यवाणी कर रहे हैं
हंड्रेड टेन परसेंट। दूसरा कोई नेता ही नहीं है, भविष्य वक्ता नहीं है, नेता ही नहीं है।
राजन तिवारी, भविष्यवक्ता हो गए हैं नेता।
कहीं कोई ईडी फीडी में जेल चला जा रहा है, सब तो भ्रष्ट हैं, अपने धन को अपने परिवार को बचाने के लिए लोग लगे हुए हैं। कोई सीबीआई जांच में फंसा है, कोई ईडी जांच में फंसा है, कोई इधर रुपया लिया है, कोई उधर रुपया लिया है, सब तो अपने हाय मुझे वहाँ कैसे मैं बच जाऊं।
आपके नाम से भी उत्तर प्रदेश वाला में एगो लिस्ट में आया था।
अरे यार, मेरे नाम पर कोई मुकदमा ही नहीं है, आप बता रहा हूँ। पुराने मुकदमा पेंडिंग था, हमको भी जानकारी नहीं थी।
तो उसमें हम अरेस्ट हुए, जेल गए और हम एक महीना ग्यारह दिन में हमको जमानत मिला, छूट गए और केस भी खत्म हो गया गैंगस्टर का वो जो लगा था। हमने कभी कोई, मैं तो राजनीति का शिकार हूँ, राजनीति से के साजिश का शिकार हूँ। मायावती की सरकार में मुझे फंसाया गया, मुलायम सिंह की सरकार में मुझे फंसाया गया, बिहार में लालू की सरकार में मुझे फंसाया गया, तो मैं अपने सरकार में थोड़ी ना हम कभी फंसे हैं। नाइन्टी सेवन का मुकदमा था, उसमें सरकार किसकी थी? मायावती की थी, मुलायम सिंह की थी, तो उनके सरकार में ना हम फंसाए गए थे।
पर अभी लोकसभा जो है, मान लीजिए कि भाजपा अगर नहीं दिया आपको, नहीं मिल पाया टिकट, कहा कि भाजपा तो बहुत बड़ी पार्टी है, तो वो उसमें टिकट के लिए तो भाई कभी घटक दल के पास चल जाता है, कभी उधर चल जाता है टिकट, मान लिए नहीं मिला तो क्या करिएगा? फिर भी चुनाव
तब जनता की आवाज़ सुनूंगा, जनता की आवाज़ सुनूंगा और जनता अगर कहेगी चुनाव लड़ो तो लड़ूंगा। भारतीय जनता पार्टी में रहकर ही लड़ूंगा, लेकिन जनता की आवाज़ सुनूंगा और जनता की आवाज़ बन करके अपने मोदी जी के नाम को लेकर तब लड़ूंगा।
मतलब निर्दलीय लड़ेंगे,
किसी तरह लड़ेंगे, किसी चीज़ से लड़ेंगे, माने हम विपक्ष में किसी पार्टी से नहीं लड़ेंगे, हम किसी के आगे, किसी नहीं नहीं किसी के हाथ में, हाँ नहीं नहीं अपने जीतेंगे और जीत करके मोदी जी को मजबूत करेंगे।
तो हराइएगा मोदी जी के उम्मीदवार के ना, मतलब निर्दलीय रूप से भी आप मोदी जी के ही समर्थक रहेंगे।
अबे नहीं, हम क्या बोले कि हम मोदी जी का ही तस्वीर अपने मनो, मोदी जी और अमित शाह जी के तस्वीर को अपने दिल में रख करके मैदान में जाएंगे और चुनाव लड़ेंगे और जीत करके उनके हाथों को मजबूत कर देंगे।
मतलब ये तो तय हो गया कि राजन तिवारी लोकसभा लड़ेंगे,
लड़ेंगे। हमने कहा ना कि जनता से विचार विचार विमर्श करेंगे। जनता अगर कहती है कि आप चुनाव लड़ो तो निश्चित लड़ेंगे, क्योंकि कब तक बैठते रहे यार।
मगर मोदी जी का ही उम्मीदवार रहिए।
हंड्रेड टेन परसेंट मुझे तो पहले विश्वास है हमारी पार्टी हमको टिकट देगी, अभी तो फालतू बात करना ही बेकार है।
हाँ।
हमको हंड्रेड टेन परसेंट विश्वास है कि मेरी पार्टी मुझे चुनाव लड़ाएगी और मैं चुनाव लड़ूंगा। क्योंकि मेरे, सुनिए, क्योंकि मेरे ताकत को जनता के जितना स्नेह प्यार हमको है, ये सब पार्टियां जानती हैं।
और यहाँ कौन पार्टी जी
मैं 2019 में ज्वाइन किया पार्टी, तो जितने नेता लड़ रहे थे उन लोगों के ही कहने पर मुझे पार्टी में ज्वाइन कराया गया था, चंपारण के। तो मुझे चुनाव नहीं लड़ाना, मोदी जी को तो कोई घाटा नहीं होगा, वो तो हमारे कभी भी आदरणीय हैं, आदरणीय रहेंगे। अमित शाह जी को कोई घाटा नहीं है, चूँकि कभी भी मैं उनका हूँ, उनका ही रहूँगा। लेकिन चंपारण के जो नेता तीन पाँच करेंगे वो लोग का लुटिया डूब जाएगा।
आप उधर से निर्दलीय विधायक रहे हैं तो वोट का पकड़ तो होबे न करेगा।
अरे वोट का पकड़, मैं कहता हूँ ना, जनता पे मेरी पकड़ है और जनता मुझे प्यार करती है, पकड़ नहीं है, जनता मुझे प्यार।
हाँ,
मैं 24 घंटा एनी टाइम जनता के सेवा में ही रहता हूँ। 24 घंटा एनी टाइम मोबाइल आप कभी भी रात को 2 बजे भी करके देखिएगा तो मैं उठाता हूँ। और मैं जिस तरीके से काम करता हूँ जनता के बीच में, वो जनता मुझे पसंद करती है और उसी रूप में जनता के बीच में मैं रहता हूँ 24 घंटा।
कहीं से भी लड़ जाएगा तो जीत जाएगा। तो वो चंपारण ही का है।
नहीं नहीं, ये नहीं, मैं ये गारंटी, देखिए, ये मैं गारंटी नहीं देता कि मैं चुनाव जीत जाऊंगा, लेकिन जनता की आवाज़ बन के चुनाव जरूर लड़ूंगा।
हाँ, एक लोकसभा आप बता रहे हैं, कौन लोकसभा? चंपारण वाला राधा मोहन जी वाला कि संजय जायसवाल?
नहीं नहीं नहीं, वो तो अब पार्टी के हमारे सांसद लोग हैं, वाल्मीकि नगर चुनाव लड़ने की इच्छा है और चुनाव लड़ेंगे, वाल्मीकि नगर से ही लड़ेंगे।
वाल्मीकि नगर। चलिए, ये ऐलान हो गया, वाल्मीकि नगर से राजन तिवारी चुनाव लड़ेंगे, पक्का डन।
पार्टी से उम्मीद है हमको टिकट भी देगी और चुनाव भी लड़ेंगे।
सम्राट जी से बात होली कि दिल्ली बात होली, करने बात?
मैंने हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी को भी मैं सूचना दिया हूँ। देखिए, पार्टी का टिकट देना तो हाँ लगल है।
बैनर पोस्टर तो लगल है ना।
पार्टी का उम्मीदवार मैं कैसे अपने आप को घोषित कर दूं जब तक ऊपर से केंद्रीय नेतृत्व ना घोषित करे, तो मैं वो नहीं कर सकता। लेकिन मुझे उम्मीद है कि पार्टी के शीर्ष नेतृत्व हमको चुनाव लड़ाएगी।
चलिए, अनुशासन की बात कर रहे हैं और भाजपा में भाई अनुशासन नहीं बनाइएगा तो उसमें थोड़ा अनबैलेंस भी हो जाते हैं टिकट में।
बिल्कुल नहीं, अनुशासन का मतलब नहीं ना, हम टिकट लेने वाले कौन होते हैं और टिकट देने वाले कौन होते हैं। टिकट देने का काम है केंद्रीय नेतृत्व का। मैं केंद्रीय नेतृत्व को, को कह चुका हूँ, बता चुका हूँ, प्रदेश के नेतृत्व को भी बचा चुका हूँ। चुनाव लड़ने की इच्छा है और सन 2000 में मैं एमएलए था, इतने दिन पहले, इतना समय हो गया, तेईस साल पहले। तो मैं राजनीति करता हूँ, एनी टाइम करता हूँ, चौबीस घंटा जनता का सेवा करता हूँ। तो मैं जो चौबीस घंटा जनता का सेवा करता है वो टिकट की भी इच्छा रखता है। तो मैंने अपने शीर्ष नेतृत्व को नॉलेज में डाल दिया है और वो लोग हमको उम्मीद है कि वो लोग हमको टिकट देने का काम करेंगे।
चलिए, तो एक तरह से ये ऐलान हुआ कि राजन तिवारी लोकसभा लड़ेंगे ही लड़ेंगे। बाकी आप बने रहिए, तमाम पॉलिटिकल अपडेट्स हम लगातार ला रहे हैं और तमाम खबरें और तमाम बातें हम लगातार सुना रहे हैं। मेरा नाम रविकांत हुआ और अभी राजन तिवारी जी से हम बात कर रहे थे। Jhakas Bharat पर बने रहिए। धन्यवाद।